दोस्तों, हमारे प्यारे जिमिन्ट का बर्डे काफी करीब हैं और इस बार इस दिन वो 26 साल के होने वाले हैं और इस special month में आर्मी ने काफी सारी special preparations भी करी हैं और उनके बर्डे के लिए काफी सारी तयारिया चल रही हैं पर उन तयारियों को जानने से पहले अगर आपको हमारी वीडियोज पसंद आती हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रू कर लीजे और साथ में बेल आइकन को दबा दीजे ताकि हमारी वीडियोज आपके पास सबसे पहले पहुँच आएं दोस्तों बीटियस की चाइनीज आर्मी हमेशा उनको सर्प्राइज देने में सबसे आगे निकल रही है ट्रंको कले भी हमारे बर्डे में काफी सारी खास प्रिपरेशन्स करी थी और बहुत सारी चीजों को पॉसिबल किया था और एक काफी बड़ी सर्प्राइज को प्लान क किया था और दोस्तों इस बार फिर से अपने आइडल यानि जिमिन के इस खास दिन के लिए उनकी चाइनीज आर्मी लगतार काफी सारे प्रोजेक्स के पार्ट लॉंच करती जा रही है और हाली में ही उन्होंने अपने प्रोजेक्स का फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ औ तो ऐसा पहला इंसान बनाएंगी जिनको साउथ कोर्या में एक सुपर एपिक स्केल पर सपोर्ट मिलेगा हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना इस प्रोजेक्स के अंदर काफी सारी खास चीज़े होने वाली हैं दोस्तों बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्स बहुत बड़ी लार्ज स्क्रिन पर लगे होंगे और दोस्तों अगर आप नहीं जानते तो आपको बता दे कि साउथ कोर्या का सब्वे लाइन दुनिया में बेग सब्वे में फोर्थ नंबर पर आता है जिसका मतलब यह होता है कि जिमन का एड्ड साउथ कोर्या में हर कू दोस्तों इसके साथ साथ इस प्रोजेक्ट में एक बहुत भड़ी खास बात है और वो यह है कि इस प्रोजेक्ट में ऐसा नहीं होगा कि सब्वे आर्मी सको जाकर एक ही जगा पर एखटा होकर जिमन के एड्ड को देखना पड़ेगा क्योंकि आर्मी ने पैंडमिक का ध्य पाएंगे और एक ही जगा पे सभी लोगों को एकटा होकर क्राउट क्रियेट नहीं करना पड़ेगा जिसकी वज़ा से आपको पेंडमिक की चिंता करने की भी जरुवत नहीं है तो दोस्तों है ना ये काफी बहतरीन प्रोजेक्ट अगर आपको भी प्रोजेक्ट अच्छा लगा तो हमें कमेंट्स ने जरूर कता है और साथ ही साथ अगर आप भी चिमिन के बईदे के लिए एक्साइटेड हैं तो इस वीडियो को हर तका शेर करना बिल्कुल भी ना भूलें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में